दोस्तों, वर्ल्ड की number one YouTube channel T series, जिसके सब्सक्राइबर 241 मिलियन है, यह एक म्यूजिक कंपनी है जो bollywood और भक्ति के गीत बनाती है। अकेले T series ने ही मार्केट के 80% से भी ज़्यादा हिस्से को कवर किया हुआ है। उन्नीस सौ तिरासी में श्री gulshan kumar द्वारा स्थापित यह कंपनी आज भी इंडिया की नंबर वन म्यूजिक कंपनी है। 40 साल पहले शुरू की गई ये कंपनी आज 25 से भी ज़्यादा देशों में फैल चुकी है। आज हम जानेंगे श्री gulshan kumar के बारे में कि कैसे उन्होंने T series स्टार्ट किया, कैसे म्यूजिक इंडस्ट्रीज में नंबर वन के मुकाम तक पहुंचे और क्यों उनकी हत्या कर दी गई। श्री gulshan kumar का जन्म 5 मई उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। वे बचपन में अपने पिताजी के साथ उनकी जूस की दुकान में जूस बेचा करते थे। बाद में उन्होंने अपनी एक कैसेट की दुकान खोली और कैसेट बेचना शुरू किया। उन्होंने कैसेट को कम से कम दामों में बेचना शुरू किया, यानी कि जब बाजार में एक कैसेट 20 या 25 रुपए में मिलता तब वो 10 रुपए में बेचते थे। श्री gulshan kumar बहुत ही धार्मिक इंसान थे। वो भगवान शिव और माता वैष्णो देवी में बहुत ही आस्था रखते थे। श्री gulshan kumar ने उन्नीस सौ तिरासी से श्री वैष्णो देवी आने वाले सभी भक्तों के लिए प्रसाद के रूप में मुफ्त भोजन देना स्टार्ट किया था, जिन्हें आज भी उनका बेटा भूषण कुमार चला रहा है। ये gulshan kumar ही थे जिन्होंने अपने सुपर कैसेट इंडस्ट्रीज और बाद में T series के जरिए धार्मिक गीत बनाकर नवजागृति का निर्माण किया था। उन्होंने लगभग सभी देवी देवता पर कई भक्ति गीत गाए थे, जिनके लिए भारत का हर एक हिंदू उनका ऋणी रहेगा। T series में टी का मतलब भगवान शिव का त्रिशूल होता है। उन्होंने नए गायकों और संगीतकारों को भी अवसर दिया जो कि bollywood में जाने का संघर्ष कर रहे थे, जैसे कि अनुराधा पौडवाल, सोनू निगम, कुमार सानू, शब्बीर कुमार, मुन्ना अजीज, नदीम श्रवण। इन सारे लोगों को श्री gulshan kumar ने ही T series के जरिए गाने और नदीम श्रवण को म्यूजिक कंपोज करने का मौका दिया था। श्री gulshan kumar नए सिंगर और म्यूजिक कंपोजर को इंडस्ट्रीज में आने के लिए मौका देते थे और जैसे वे लोग सफल हो जाते वो फिर से नई प्रतिभा को ढूंढने में लग जाते थे। श्री gulshan kumar दूरदर्शी थे। उनके समय के दौरान भारतीय संगीत उद्योग और bollywood संगीत बिक्री के मामले में नई ऊंचाइयों पर पहुंच गया था। उनकी सफलता का मंत्र था कम कीमत और ज्यादा वॉल्यूम। वह बड़ी संख्या में दर्शकों तक पहुंचना चाहते थे और अपनी कंपनी T series के माध्यम से कम से कम कीमत पर अच्छी क्वालिटी देना चाहते थे। नब्बे के दशक में T series के पास म्यूजिक इंडस्ट्रीज का लगभग पैंसठ प्रतिशत हिस्सा था और सभी फिल्म मेकर्स अपने संगीत के अधिकारों को T series के साथ ही जोड़ना पसंद करते थे, क्योंकि कैसेट सस्ते थे और उसकी बिक्री बहुत ज़्यादा थी। आशिकी, दिल, बेटा, सड़क, दिल है कि मानता नहीं जैसी सुपरहिट मूवी के एल्बम हो या उनके भक्ति के एल्बम, T series हमेशा ही नंबर वन पर था। आशिकी गाने की कैसेट ने रिकॉर्ड ब्रेक दो करोड़ से भी ज्यादा सेलिंग की थी। दूसरे शब्दों में T series की इस अभूतपूर्व सफलता से राइवल कंपनीज जैसे कि टिप्स कंपनी को काफी नुकसान हो रहा था।
आशिकी मूवी के म्यूजिक डायरेक्टर नदीम श्रवण इस मूवी के बाद म्यूजिक इंडस्ट्रीज के सुपरस्टार बन गए। उनको बहुत सारा काम मिलने लगा। वो लगातार हिट म्यूजिक देने लगे। उनको अपने म्यूजिक के लिए कई अवार्ड भी मिले। नदीम श्रवण अच्छे म्यूजिक डायरेक्टर तो थे, पर नदीम सैफी को गाना गाने का चस्का लगा और उसने खुद के गानों का एल्बम लॉन्च किया जिसका नाम था हाय अजनबी। और नदीम चाहता था कि उसके एल्बम को श्री gulshan kumar प्रमोट करे, पर श्री gulshan kumar ने नदीम को समझाया कि बतौर म्यूजिक डायरेक्टर तुम अच्छे हो पर गायकी में नहीं। और यहाँ से नदीम सैफी और श्री gulshan kumar के बीच दूरियां बढ़ने लगी। Nadeem as a singer flop हुए और नदीम इसके लिए श्री gulshan kumar को दोषी मानता था, क्योंकि नदीम को ऐसा लग रहा था कि श्री gulshan kumar ने उसके गानों को अच्छी तरह से प्रमोट नहीं किया था। एक तरफ T series की सफलता बढ़ती ही जा रही थी और दूसरी ओर उस दौर में bollywood मजबूती से अंडरवर्ल्ड के सिकंजे में जकड़ा हुआ था। अंडरवर्ल्ड का खौफ bollywood में अपने चरम सीमा पर था। खबर मिल रही थी कि महज दो महीने में अबू सालेम ने 20 बड़ी फिल्मी हस्तियों से फिरौती मांगी थी। उन्नीस सौ छियानवे में अंडरवर्ल्ड से श्री gulshan kumar पे 10 करोड़ की फिरौती के लिए फोन आया और ऐसा माना जाता है कि श्री gulshan kumar ने वो पैसे दे भी दिए थे, लेकिन ये पुलिस रिकॉर्ड में दर्ज नहीं था। नदीम सैफी के अंडरवर्ल्ड से अच्छे रिलेशन थे, वो अबू सालेम से कनेक्टेड था। नदीम ने अपने और श्री gulshan kumar के बिगड़े हुए संबंध के बारे में अबू सालेम से बात की और श्री gulshan kumar को नदीम को नया काम देने और उसके गानों को प्रमोट करने के लिए दबाव बनाने के लिए मदद भी मांगी थी। अबू सालेम दाऊद इब्राहिम के भाई अनीस इब्राहिम से कनेक्टेड था। उसने फिर से श्री gulshan kumar को फोन किया और फिरौती के लिए पैसे मांगे और कहा, तुम नदीम के गानों को प्रमोट करो। इस बात से परेशान gulshan kumar ने नदीम के गानों को प्रमोट किया, पर नदीम के गाने चल नहीं पाए। पर अंडरवर्ल्ड की ओर से श्री gulshan kumar पे दबाव बढ़ता ही जा रहा था। दूसरी बार श्री gulshan kumar ने पैसे नहीं दिए। 5 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को अबू सालेम का फिर से श्री gulshan kumar पे फोन आया। अबू सालेम ने बोला, तुम हमें हल्के में लेने की कोशिश मत करो। ये सारी बातें श्री gulshan kumar के भाई किशन कुमार ने अदालत में बताई। एक बार फिर से 8 अगस्त अबू सालेम का फोन आया और उसने कहा, तुमने हमें पैसे नहीं दिए, अब आगे जो भी होगा उसके जिम्मेदार तुम खुद होगे। इस बार किशन कुमार gulshan kumar के साथ बैठ के फोन पे बात सुन रहे थे। gulshan kumar अंडरवर्ल्ड से पंगा नहीं लेना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने पुलिस में कोई कंप्लेन भी दर्ज नहीं करवाई। एक बात ये भी सामने आई थी कि श्री gulshan kumar ने उन फिल्मों के राइट्स लेना बंद कर दिया था जिनका म्यूजिक नदीम श्रवण ने दिया हो। मतलब पैंसठ प्रतिशत पब्लिक के पास नदीम श्रवण का म्यूजिक पहुंच नहीं पाता था। इसके लिए भी उन्हें धमकियां मिला करती थी। श्री gulshan kumar अंधेरी के जीतेश्वर शिव मंदिर में हर रोज पूजा करने जाया करते थे। उस मंदिर पे उन्हें बहुत ही आस्था थी।
ऐसे ही 12 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे दस बज के चालीस मिनट को हर रोज की तरह gulshan kumar मंदिर में पूजा करके बाहर निकले। तभी वहां पहले से राह देख रहे हमलाखोर ने उन्हें रोका। एक हमलाखोर ने उन्हें सर पर गोली मारी। बचने के लिए श्री gulshan kumar भागने की कोशिश करने लगे। तभी और दो हमलाखोरों ने भी उन पर गोलियां चलानी शुरू करी। एक एक करके हमलाखोरों ने 16 गोलियां श्री gulshan kumar पे चला दी। इसी बीच उनके ड्राइवर ने भी उन्हें बचाने की कोशिश की, पर उन्हें भी पैर में दो गोली मार दी गई। इस बात का भी पता नहीं लग पाया कि क्यों उसी दिन gulshan kumar के सिक्योरिटी गार्ड ने छुट्टी ली। श्री gulshan kumar को जब हॉस्पिटल ले जाया गया तब वहां के डॉक्टर ने बताया कि इतनी गोलियां लगने की वजह से वो हमले के तुरंत बाद ही मर गए थे। इस घटना के बाद पूरे bollywood में शोक के साथ अंडरवर्ल्ड का डर भी फैल गया। bollywood वालों को लगने लगा कि अंडरवर्ल्ड से बचने के लिए उन्हें पुलिस के भरोसे नहीं बैठना चाहिए। अंडरवर्ल्ड को चुपचाप पैसे दे दो या उनसे अच्छा रिलेशन बना दो। ये घटना साक्षी है कि पुलिस कैसे अंडरवर्ल्ड के सामने नाकाम हो रही थी और लोगों को पुलिस डिपार्टमेंट पे से भरोसा भी उठ रहा था। श्री gulshan kumar के पार्थिव शरीर को उनके अपने शहर delhi लाया गया, जहां bollywood की बड़ी हस्तियां और उनके चाहने वाले भी शामिल थे। उनकी अंतिम यात्रा में काफी मात्रा में जन सैलाब उमड़ पड़ा था। श्री gulshan kumar के हत्या के आरोप में पुलिस नदीम सैफी को मुख्य आरोपी घोषित करती है और अपनी चार्जशीट में लिखती है कि अनीस इब्राहिम, अबू सालेम और नदीम सैफी ने मिलकर श्री gulshan kumar की हत्या की साजिश की। नदीम सैफी पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर यूके भाग गया और बाद में यूके की सिटीजनशिप ले ली। टिप्स कंपनी के मालिक रमेश तौरानी को भी पुलिस पकड़ लेती है। रमेश तौरानी ने अब्दुल रऊफ और अब्दुल रशीद को gulshan kumar को मारने के लिए 25 लाख रुपए दिए थे। mumbai पुलिस 26 लोगों को आरोपी बनाती है। इसमें सबूत के अभाव में पुलिस 18 लोगों को छोड़ देती है और अब्दुल रऊफ उर्फ दाऊद मर्चेंट को उम्र कैद की सजा सुनाती है। टिप्स कंपनी के मालिक रमेश तौरानी को भी सबूत के अभाव में रिहा कर देती है। 2005 में अबू सालेम को भी पोर्टुगल से संधि करके भारत लाया गया, पर संधि के तहत उसे दूसरे आरोप के लिए इंडिया लाया गया था। उसी लिए उस पर gulshan kumar के केस की कोई अदालती कार्यवाही नहीं हुई। श्री gulshan kumar हत्याकांड ने mumbai पुलिस का नाकाम चेहरा उजागर किया। mumbai पुलिस के पूर्व कमिश्नर रहे राकेश मारिया ने भी अपनी किताब में लिखा है कि 22 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे को ही उनके खबरी के माध्यम से उनको पता चल गया था कि gulshan kumar की हत्या का प्लान मंदिर जाते वक्त का बना है, लेकिन mumbai पुलिस ने इसको गंभीरता से नहीं लिया।